इतिहास के पन्नों पर सुर्णिम अक्षरों से दर्शत देश भारत जिसने कई सदियों से अपनी तेजस छवी बनाई है भारत देश की राजनीती में सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश का महतपूर्ण योगदान रहा है पश्चमी उत्तर प्रदेश के रुखेल खंड शेत्र को यहां की राजनीती का प्रमुक अंग माना जाता है इस शेत्र के सक्षक MLC चुनाओं में बरेली शहर के सपूत डॉक्टर विनेख खंडेलवाल अपनी भविश्यवादी सोच एवं दड़ संकल्प को लेकर चुनाओं में खड़े हो रहे हैं डॉक्टर विनेख की युवाकाल से ही समाज एवं जनकल्यान जैसे विशेयों पर विशेश रुची रही है यहां कासी उन लोगों को जरुवत मन्द है उना रजाई कंबल गर्म कप्रे बगर दिये जाते हैं यह सरान्य कारी है और सबसे बड़ी बात यह है हमारे स्कॉली के जो एक्जिकुटीव डिरेक्टर दॉक्टर विनेख फैनेलवाली है वो इस बाद सिख्षक विधायक के पत के लिए प्रक्याशी है मैं समझता हूँ कि वो नौजवान हैं बहुत सिख्षित हैं और उद्यमन में सिख्षतों के लिए कुछ करने की तबना है MBA, M.com, M.A. एवं रुहेल खंड विश्व विध्याले से PhD की डिगरी प्राप्त एवं विलक्षन नेतरत्र शम्तावाले डॉक्टर विनेख खंडेलवाल का मानना है कि सिख्षा ही एक ऐसी लौँ है जो कूप रथाओं, गरीबी और असिख्षा के तमिर को दूर कर सकती है मैंने हमेशा से ही पिछले 15 साल से विनेख को सारे शिक्षक लोगों के लिए सब टीचर्स के लिए बहुत जादा कंसर्ण देखा है मैंने हमेशा देखा है कि वो दिन राज सोते जाकते हमेशा एजुकेशन की फील्ड में ही सोचते रहते हैं डॉक्टर विनाई खंडेलवाल का मानना है कि अगर सिक्षा व्यवस्था व्यवस्थित करनी है तो एक अनुभवी सिक्षा विद को ही राजनीती में उतरना होगा प्राए लगवा बीस साथ से मैं शिक्षा की छेत में कारे कर रहा हूँ और मैंने पाया है कि हमारे जो सेल्फ फाइनेंसिंग खास वर्जवित्य में ही शिक्षक संस्थान है वो ही प्रदेश में लगवा 85% संस्थान है और उनके अधिकांश शिक्षक ही खुश नहीं है डॉक्टर विने इस शेतर की तमाम कमियों एवं बारिकियों से भलीबाती परिचित है इस बारे में बिने जी का अपना एक लग ध्यान है कि वो कैसे स्वाल किये जाए युवा काल में डॉक्टर विने ने स्वयम एवं अपने आसपास के युवाओं को उतकरष्ट सैक्षनिक अफसरों की तलाश में भटकते देखा इसलिए डॉक्टर विने खंडेलवाल ने अपने पिता श्रीक गिरधर गोपाल की प्रेणना से सन 2001 में खंडेलवाल कॉलेज, 2009 में खंडेलवाल कॉलेज अफ आर्किटेक्ट एवं प्रेम प्रकाश गुपता इंस्टिूट अफ इंजिनेरिंग की स्थापना की Nцо so, It's been 4 years that I am a part of KCMT and I found dlouin Pearce is a very proactive leader Nobn I always know how to tell me whenabenabhael I have had been tähän school for more children He is very concerned with me I'm here in this college from last two year, I have observed ócological कि Vinessar is quite socialist Its been seven years I am workig with KCMT group and I really feel that VC is a strategist what I like most about him is he is a next level thinker वेल, 10 important qualities which differentiates Dr. Venae Khandailwar from others are, he is a leader. जिसके जीवन का लक्ष जन कल्यान एवं साक्षर्ता हो, वो केवल आरंभिक चरनों से संतुष कहां हो पाता है? आमास सेवा का भी काम ने हो जाए, और पढ़ाई में भी थोड़ा रुची बनी रहे, तो उसको पढ़ाई में चूगी रुची थी, तो उनने मेरी बात को लेते लेते हैं, 18-20 साल की उमर में, पढ़ाई की जो सिक्षा पुद्धती है, उसमें कैसे बढ़ोतरी हो, कैसे सिक् सिक्षक MLC चुनाओं में केवल कुछ सिक्षकों के संगठन, चुनाओं में सक्रिय रहे हैं, एवं सिक्षकों का एक बड़ा वर्ग, MLC चुनाओं हे तू, मतदान नहीं कर सका ब्लूमिंग डेल फैमिली की ओर से आशा करता हूँ कि डॉक्टर बिना इखंडिलबाज जी इस बरेली चेतर से निरवाचित हो, और इस पूरे चेतर के, especially private sector, के जितने भी स्कूल से हैं, चाहे वो हिंदी मेडियम हो, इंग्लिश मेडियम हो, चाहे वो CBC के स्कूल हो, चा के निराकरण के लिए बिधान परिसित में समझ्याओं को उठाएं और उसके निराकरण में हमारी मदद करें। शिक्षक उनको अपना मत देंगे। प्राइवेट विध्यालेयों एवं उच सिक्षन संस्थानों के सिक्षकों में व्यापक स्तर पर जागरूगता पहलाई। इस तुप्यासी माननी एखंडेलवाल जी है और उन्होंने विर्मण किया और हमें बताया काया किता है कि मान दे तो है लेकिन समान कारिये के लिए समान बेतन के लिए मैं पिर्यास करूंगा उन्होंने ऐसा यहाँ पर हमारे सामने रखा है इस लिए हमारे किरण जागी कि आगे चलके यह हमारा भडा ही करेंगी क्या पहली बार हुआ कि इस चुनाओं में वित्तहीन स्कूल के अलावा CBSE, ICSE, रोहेल खंड विश्विद्दाले से संबंधित, समस्त डिग्री कॉलेज, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम विश्विद्दाले से संबंधित, सभी इंजीनियरिंग, मैनेज्मेंट, फार्मसी कॉलेज, प्राइवेट युनिवर्सिटी, प्राइवेट मेडिक और वे सिक्षक, डॉक्टर विनेख हंडेलवाल को विधान परिशद के चुनाओं में जिता कर भेजने के लिए संकल्पित हैं और उनसे हम अपनी व्यथा को सिक्षक सम्मान की प्रात्मिक्ता को जिस अधिकार से जिस अपने पन से रख सकते हैं, सायद आउरों से हम उस प्रकार से नहीं कह पाए डॉक्टर विनेख खंडेलवाल एवं उनका पूरा परिवार अध्यात्मिक प्रवर्तिका है इसी के फल स्वरूप उन्होंने बरेली में इसकौन मंदर के लिए भूमी प्रदान की गिर्दर को पार खंडेलवाल जी जो की धार्मी कास्ता वाले व्यक्ति हैं और जिनकी धर्म में रूची है उन्होंने यहां पे इसकौन को लेंड डोनेट किया इसके माध्यम से इसकौन को बरेली में लाए और इस तरह से इसकौन को लाने से फिर भगवत गिता के माध्यम से यहां पे इसकौन अपना प्रचार कारे कर रहा है डॉक्टर विनेख खंडेलवाल के अथक परिश्रम एवं सिक्षा के प्रचार प्रसार में उनके अनेको प्रयासों के लिए माननिय राज जपाल एवं उत्तर प्रदेश के उप मुख्य मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा द्वारा सम्मान पत्र और केंद्रे मानव संसाधन मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा एजुकेशन एक्सिलेंस अवोर्ड से सम्मानत किया गया वियां फ्योफ दिए वर्ड विड्वार्ड विड्वार्टर विने खंदेलवाल दिस राश्ट्रिय विद्दा सरस्वती पुरुसकार अधिस अवेरी प्रेस्टीजियस जोल फिंडिया ववर्ड प्लस अल भी बहुत सारे अवर्ड नहीं शिक्षा के छेत्र में मिले सिक्षावेद डॉक्टर विने खंदेलवाल अठारह वर्षों से माध्यमिक और उच्च सिक्षा के उतकरष्ट सिक्षकों को गुरू वशष्ट पुरसकार, गुरू द्रोणाचारे पुरुसकार एवं गुरू विद्या सागर पुरुसकार से सम्मानत करते हैं खंदेलवाल कॉलेज के संस्थापक एवं MBA विभाग के असोसियेट प्रोफेसर डॉक्टर विने खंदेलवाल सिक्षकों की सारी समस्याओं को बखुबी समझते हैं यही कारण है कि उन्होंने अपनी प्रात्मिक्ता सुची में सिक्षकों से जुड़े कई मुद्दे शामिल किये वित्विहीन विद्यालेयों एवं महा विद्यालेयों के सिक्षकों को सरकार दोरा निरंतर सम्मान जनक मान दे दिलाना अप्रेल 2005 के बाद न्यूक्त हुए सिक्षकों के लिए पुरानी पेंचन वेवस्था बहाल कराना सभी सिक्षकों को सरकार दोरा निशुल्क, मेडिकल बीमा एवं जीवन बीमा करवाना सिक्षा से संबंधत सभी कार्यालयों से रष्टाचार मिटाना सभी महिला सिक्षकों को अनिवार ये मात्रत व अवकाश दिल्वाना मैंने हमीसा वच्चों को यही बताया है कि जो जमीन से उड़ता है न तो उसको जमीन की कीमत मालम होती है तो मैंने सर को देखकर तुनंत जज़ कर लिया कि अगर एमल सी के चुनाब में इन्हें पोश्ट मिलती है तो हम जैसे बत्वीन लोगों की ये मांग अवश्च रखेंगे कि हम महिलाओं के साथ इतनी प्रॉबलम आ जाती है कि छे महिने की मेडिकल उन्हें लीव मिलती है गवर्मेंट में लेकिन बित्वीन का अगर छे महिने की लीव लेते हैं तो उनका बेतन काट दिये जाता है मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी बात वो संसद में लेकर वैठेंगे और इस बात को जरूर अपना विसे बनाएंगे और एक नियावाली बनाएंगे जिससे कि सर इस भित्वेहिन कालीजों की भी एक मान देत्या की अग जाए और हम अपने हिर्दे से और सोचेंगे और सब को सपोर्ट करेंगे कि सर को ही वोट कीजिए सिक्षक जिलास्थानां तरण प्रणाली को पारदर्शी बनाना मदरसा सिक्षकों के लिए कल्यान कारी योजनाएं लागू कराना सरकारी अनुदानित विद्याले एवं महा विद्यालेओं में सालों से रिक्त पड़े सिक्षकों के पदों को शीक्र भरवाना आदी जैसे सिक्षकों के कई मुद्दे डॉक्तर विने खंडेलवाल M.L.C. चुनाओं में उठा रहे हैं प्रोफेसरों की समस्या से खुद सिक्षक होने के कारण वाकिफ डॉक्तर विने खंडेलवाल ने इस चुनाओं के माध्यम से सिक्षा एवं सिक्षकों को उतपीरण एवं सोशन से बचाने की जिम्मेदारी ली है सिक्षकों के खोए हुए सम्मान को पुनर स्थापित कराने के लिए डॉक्तर विने खंडेलवाल ने आगामी M.L.C. चुनाओं लड़कर सिक्षकों की सेवा का बीड़ा उठाया है आईए हम सब मिलकर हाथ मिलाएं और डॉक्तर विने खंडेलवाल के संग बरेली मुरादाबाद मंडल को प्रदेश में ही नहीं बलकि समस्त देश में सिक्षा और सिक्षक जगत के जगमगाते कहकशा के रूप में स्थापित करें गुरूर ब्रह्मा गुरूर विष्णु गुरूर देवो महिश्वरा गुरूर साक्षाद पर ब्रह्मा तसम श्रे गुर्वय नमा ला जलेगी शिक्षा की हर डगर डगर इस नगर नगर शिक्षिकों की होगी जै जैकार हर डगर डगर इस नगर नगर होगा करप्षन पे प्रहार हर डगर डगर इस नगर नगर ये सब होगा साकार अब है रोहेल खंड तयार क्योंकि संग है खंडलवाल दौक्टर वीन ए खंडलवाल अब है शिक्षक शक्ती का सवाल संग है खंडेलवाल दौक्तर विने खंडेलवाल विने खंडेलवाल आओ खंडेलवाल संग बदले रोहेल खंड MLC प्रत्याशी बरेली मुरादाबाद खंड सिक्षक निर्वाचन विने खंडेलवाल आगामी MLC चुनाव में वोट करें सिक्षा को, वोट करें सिक्षक शक्ती को, वोट करें डॉक्टर विनैख खंडेलवाल को